Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आप अपने यूट्यूब चैनल को एक ईमेल आईडी से दूसरी ईमेल आईडी पर शिफ्ट करना चाहते हैं, उसका रीज़न चाहे जो भी हो, चाहे आपका जो गूगल एडसेंस अकाउंट है वो भी आपने सेम ईमेल आईडी से बनाया हुआ है और आप चाहते हैं कि मैं अपने जो यूट्यूब चैनल है उसको एक नई ईमेल आईडी पे शिफ्ट कर दूं, जिससे कभी फ्यूचर में मेरे यूट्यूब चैनल में कोई भी प्रॉब्लम आए तो मेरा जो गूगल एडसेंस का अकाउंट है वो सेफ रहे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप अपने यूट्यूब चैनल को अपनी पुरानी ईमेल आईडी से किसी नई ईमेल आईडी पे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उस केस में आपका जो यूट्यूब चैनल है वो सबसे पहले एक ब्रांड अकाउंट होना चाहिए। आपका जो चैनल है वो ब्रांड यूट्यूब चैनल होना चाहिए। अगर आपको ये सीखना है कि आप अपने यूट्यूब चैनल को ब्रांड अकाउंट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहां से जाके ईजिली उसे सीख सकते हैं। और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरीके से अपने यूट्यूब चैनल को अपनी पुरानी ईमेल आईडी से नई ईमेल आईडी पर शिफ्ट करेंगे। मतलब आप अपने यूट्यूब चैनल को एक ईमेल आईडी से दूसरी ईमेल आईडी पर कैसे शिफ्ट कर सकते हैं और जो आपके जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, जो भी आपका उसमें यूट्यूब चैनल में जो भी डाटा है, आपके लाइक्स हैं, आपकी वीडियोस है, आपका सारा डाटा एज it is उठ के आपकी उस नई ईमेल आईडी पर भी आ जाएगा। मतलब आपके चैनल के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो एज it is copy हो जाएगा, उसमें उसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। लेकिन आपको वीडियो को पूरा ज़रूर देखना है, क्योंकि वीडियो आपको तभी समझ में आएगी जब आप उसे पूरा देखेंगे, क्योंकि मैंने एक एक स्टेप को डिटेल में बताया है। अगर आपसे कोई भी स्टेप मिस हुआ तो आप उसे नई ईमेल आईडी पर शिफ्ट नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और मैंने यहाँ पे youtube.com खोला हुआ है और आपको अपने चैनल से लॉगिन कर लेना है। ठीक है, जिस यूट्यूब चैनल को आप शिफ्ट करना चाहते हैं उससे लॉगिन कर लेना है आपको। मैं यहाँ पे उसके बाद आपको यहाँ पे चैनल के आइकन के ऊपर क्लिक करना है और आपको यूट्यूब स्टूडियो के अंदर जाना है। ठीक है, मैंने आपको सिखाने के लिए एक डमी चैनल बनाया हुआ है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे जाना है। यहाँ पे आपको फोर्थ नंबर पे परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ऑप्शन हाईलाइट हैं, मैनेज परमिशन का भी और मूव परमिशन का भी। तो ये ऑप्शन आपको जब भी मिलेंगे जब आपका जो अकाउंट है वो ब्रांड अकाउंट कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं in your brand account. मेरा ये ब्रांड अकाउंट है, तो उसे कैसे बनाते हैं उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा। आप अपने यूट्यूब चैनल को भी ब्रांड अकाउंट में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि उसके बाद ही आप अपने यूट्यूब चैनल को एक ईमेल आईडी से दूसरी ईमेल आईडी पे कन्वर्ट कर पाएंगे। तो अब जो आप नई ईमेल आईडी पे जिस पे कन्वर्ट करना चाहते हैं उसे भी मैं आपको यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ। पहले यहाँ पे क्लोज कर देंगे और पहले मैं आपको इसकी ईमेल आईडी दिखा देता हूँ। यहाँ पे स्विच अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस चैनल की ईमेल आईडी भी आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ईमेल आईडी आ गई है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे ये दोनों चैनल आ गए हैं, एक ब्रांड अकाउंट है, ठीक है। दो चैनल शो कर रहा है यहाँ पे, इसमें नो चैनल आ रहा है और इसमें नो सब्सक्राइबर्स हैं। ये मेन चैनल है जो मैंने ओपन किया हुआ है, ठीक है। तो हमें इसे इस ईमेल आईडी से मैं एक नई ईमेल आईडी पे इसे शिफ्ट करूँगा, तो आप देखते रहिए। अब यहाँ पे बैक कर देना है। यहाँ पे हमें नया जीमेल अकाउंट भी आपको बना के दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं फर्स्ट नेम लास्ट नेम में, उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी बना लेते हैं कोई। तो मैं डेमो ही सिखा रहा हूँ आपको, तो यहाँ पे मैं एक डेमो ही आईडी बना के दिखा रहा हूँ आपको। उसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड सेलेक्ट कर लेना है अपना कोई भी, तो यहाँ पे कंफर्म करके दोबारा डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जेंडर डालना है, यहाँ पे आप फ़ोन नंबर भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। उसके बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है अपनी। मैं अभी यहाँ पे कुछ भी डाल देता हूँ आपको सिखाने के लिए, आप वही डालना जो आपकी है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे I agree पे क्लिक करना है। और इस तरीके से आपका ये जीमेल अकाउंट बन गया है। यहाँ पे जीमेल ओपन कर लेंगे हम, ये आप देख सकते हैं ये हमारा जीमेल अकाउंट अभी बन गया है। हमने एक नई ईमेल आईडी से बनाया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं, ये डेमो शर्मा वाली आईडी से बन गया है जो अभी मैंने अभी अभी बनाया है। अब हम वापस जाएंगे अपने डैशबोर्ड में, ठीक है। यहाँ पे हम सेटिंग्स के अंदर दोबारा जाएंगे और यहाँ पे परमिशंस के अंदर जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है keep managing permission in your brand account, मतलब आप अपने ब्रांड अकाउंट के अंदर अब परमिशंस को मैनेज कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पे move permission to YouTube studio, तो यूट्यूब स्टूडियो की परमिशंस को भी आप मूव कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे इंक्लूडिंग मैनेजर, एडिटर, व्यूअर, ठीक है। इन सारी चीज़ों को आप यहाँ से कर सकते हैं अपने चैनल की। उसके बाद हमें यहाँ पे जो ये मैनेज परमिशंस है हमें इसके ऊपर क्लिक करना है।
उसके बाद हमारे सामने ये वाली स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इसमें हमें यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा आ रहा है users change role, invites and remove users. यहाँ पे मैनेज परमिशंस का एक ऑप्शन आ रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपने इस अकाउंट में दोबारा से लॉगिन करना है, जो हमारा पुराना वाला अकाउंट है, ठीक है, अपना पासवर्ड डाल के जो यूट्यूब चैनल जिस पे बनाया हुआ है हमने। तो मैं यहाँ जल्दी से पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद दोबारा से यही स्क्रीन हमारे सामने आ जाएगी और यहाँ पे हमें मैनेज परमिशंस के ऊपर क्लिक करना है। इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डेमो डेमो जो मेरा जो चैनल बना हुआ है उसी को प्राइमरी ओनर बना रहा है। हमें यहाँ पे दूसरा यहाँ पे प्लस का एक इनवाइट न्यू यूज़र का ऑप्शन आ रहा है, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे हमने अभी जो नया जीमेल आईडी बनाई है, नई ईमेल आईडी, उस आईडी को हमें यहाँ पे डालना है। आप जिस ईमेल आईडी पे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं वो वाली ईमेल आईडी को आपको यहाँ पे डालना है। तो मैं उस ईमेल आईडी को यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। फुल लिखना है आपको, ये आ गई यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से आ जाएगी। यहाँ पे चूज ए रोल का ऑप्शन है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे इसे आप ओनर और मैनेजर दो ऑप्शन आ रहे हैं, हमें ओनर बनाना है। यहाँ पे इनवाइट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनवाइटेड यूज़र इनवाइट हो गया है। यहाँ पे हम जाके अपना जीमेल चेक करेंगे अब। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे इनवाइटेड आ गया है। यहाँ से हमें एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने के बाद इस तरीके से आ जाएगा। अभी शर्मा के नाम से बनाया था हमने अकाउंट, ठीक है, नया वाला। तो यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर लेना है। एक्सेप्टिंग हो रहा है, ठीक है, ये एक्सेप्ट हो गया। यहाँ पे मैनेज परमिशंस के अंदर दोबारा जाना है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दोनों आ गए, यहाँ पे भी ये भी ऐड हो गया। अब यहाँ ओनर के सामने जो नया वाला हमारा अकाउंट है इसके सामने आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमें इसे प्राइमरी ओनर बनाना है। जब ये चैनल इस ईमेल आईडी पे शिफ्ट होगा तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं make Abhi Sharma the primary owner of demo demo, ठीक है। As the primary owner Amit Sharma can add और डिलीट, ठीक है, change account permissions, delete this account completely. तो हमें यहाँ पे ट्रांसफ़र जो लिखा हुआ है हमें ट्रांसफ़र करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है आपको सात दिन का वेट करना पड़ेगा अब इसके लिए। तो अब हम सात दिन तक इसका वेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सात दिन हो गए हैं और सात दिन के बाद मैंने अपनी नई आईडी से जिस आईडी पे मुझे ट्रांसफ़र करना था मैंने उस आईडी से इसमें लॉगिन किया है। पुरानी वाली आईडी से नहीं करना है, नई वाली आईडी से हमें लॉगिन करना है। और मैंने डैशबोर्ड इसका ओपन कर लिया है, ठीक है। यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जाना है हमें, लेफ्ट साइड में सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से हमें फोर्थ नंबर परमिशंस के अंदर जाना है और उसके बाद यहाँ पे मैनेज परमिशंस के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद हमें यहाँ पे मैनेज परमिशंस इसके ऊपर क्लिक करना है।
एक बार और करना है इसी पे क्लिक। तो ये आप देख सकते हैं जो हमारी ये नई आईडी है अभी शर्मा के नाम से जो मैंने बनाई थी, ठीक है, ये हमारी पुरानी आईडी है। तो इसमें जो ये ओनर लिखा हुआ है इसको हमें अब प्राइमरी ओनर करना है, तो हमें सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें ट्रांसफ़र के ऊपर इसे क्लिक कर लेना है। तो ये ट्रांसफरिंग हो रही है, ठीक है, ट्रांसफ़र हो रही है। तो ये आप देख सकते हैं अब जो हमारी जो नई आईडी है, ठीक है, वो ये प्राइमरी ओनर बन गई और डेमो डेमो जो हमारी पुरानी आईडी थी, ठीक है, उसको हमें रखना नहीं है, तो उसको यहाँ से रिमूव पे क्लिक करेंगे और इसको हम रिमूव कर देंगे। तो ये यहाँ से हट गई। अब आप देख सकते हैं हमारा जो यूट्यूब चैनल है वो इस वाली आईडी पे ट्रांसफ़र हो गया है। अब यहाँ से डन कर देंगे और बैक आ जाएंगे, इसको काट देंगे, ठीक है, इसको भी क्लोज कर देंगे और एक बार रिफ़्रेश कर लेंगे। ठीक है, ये रिफ़्रेश हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं क्लिक करके आपको दिखा भी देता हूँ। स्विच अकाउंट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमने ये जो नई आईडी बनाई थी, नई ईमेल आईडी, वो यहाँ पे ये चैनल आ गया हमारा। और जो ये पुरानी वाली आईडी थी यहाँ से वो चैनल हट गया, मतलब वो एज इट इज़ चैनल उठ के हमारा इस नई ईमेल आईडी पे आ गया। तो इस तरीके से आप अपने यूट्यूब चैनल को एक ईमेल आईडी से दूसरी ईमेल आईडी पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बस उसकी एक ही कंडीशन है कि आपका अकाउंट ब्रांड अकाउंट होना चाहिए और सेवन डेज़ का जो इसमें टाइम लगता है वो लगता है बस, और ये हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली हो जाता है।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने यूट्यूब चैनल को अपनी पुरानी ईमेल आईडी से नई ईमेल आईडी पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उसे शिफ्ट कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.